नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। हमारा आज का विषय है आदिकालीन साहित्य। इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे Raso sahitya. Raso sahitya के अंतर्गत आने वाले जितने भी इसमें रासो काव्य ग्रंथ हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जो Raso sahitya है उसके बारे में हम थोड़ा सा सामान्य सा उसका परिचय देख लेते हैं। रासो काव्य वीरगाथा परक साहित्य माना जाता है, क्योंकि जैसे हम जब आदिकालीन साहित्यिक प्रवृत्तियां पढ़ रहे थे तो उस वक्त हमने देख लिया था कि जो आदिकालीन जो साहित्य है वो कैसा है, वो वीरगाथा परक साहित्य माना जाता है। और इसीलिए जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या मानते हैं कि इस काल को क्या नाम दिया उन्होंने, वीरगाथा काल नाम दिया था आदिकाल को। तो यही चीज़ यहाँ पर भी देखने को मिलती है जो Raso sahitya है। तो ये जो Raso sahitya है ये भी कैसे हैं, ये वीरगाथा परक साहित्य ग्रंथ माने जाते हैं। तो ठीक है दोस्तों, दूसरा आता है इसमें देखिए कि इन काव्य की विषय वस्तु का मूल संबंध राजाओं के चरित्र तथा प्रशंसा से है। जितने भी रासो ग्रंथ रचे गए हैं उनमें मेनली क्या चीज़ है कि राजाओं की वीरता का वर्णन उसमें देखने को मिलता है और उनके चरित्र के बारे में उसमें बात कही गई है। ठीक है दोस्तों, और जैसे प्रशंसा की बात करें तो ये हमने विशेषताओं में भी ये चीज़ पढ़ी थी, साहित्यिक प्रवृत्तियों में भी हमने ये बात पढ़ी कि जो उस वक्त का साहित्य था वो क्या था, वो राष्ट्रीय भावना से कटा हुआ था, बल्कि उसमें क्या था, राजाओं की प्रशंसा ही अधिक हमें देखने को मिलती है। तो ये भी रासो साहित्य के अंतर्गत ये सारी चीजें आती हैं, क्योंकि रासो साहित्य किसके अंतर्गत आता है, अपने आप में आदिकाल के अंतर्गत आता है। तो आदिकालीन जो विशेषताएं विशेषताएं हैं वो किससे हैं, वो रासो साहित्य की विशेषताओं में ही मानी जाती हैं। ठीक है दोस्तों, अगला देखिए कि वीर रस प्राधान्य साहित्य। तो वीर रस प्राधान्य तो ये होगा ही होगा अगर इसमें किस चीज की बात की गई हो, राजाओं की प्रशंसा की बात की हो, है ना, उसमें अलंकारात्मकता होगी, उसमें अतिशयोक्ति होगी। अगर कोई जो शक्तिशाली राजा भी नहीं होगा उसको भी क्या करता था जो साहित्यकार था या लेखक था वो क्या बनाता था, उस राजा को भी एक तरीके से वो योद्धाओं की तरह प्रस्तुत करता था। जब हम आगे इसमें विस्तार से देखेंगे कि जो आला उदल की इसमें एक रचना आती है रासो साहित्य के अंतर्गत, जो Parmal raso है, है ना, तो उसमें क्या होता है कि इस तरीके से बताया गया है कि जो जब वो युद्ध करते थे तो एक तरीके से जो बिल्कुल नीरस या असहाय व्यक्ति में भी एक तरीके से जोश आ जाता था, मतलब इस तरीके का वर्णन है। मतलब यहाँ पर हम कह सकते हैं कि अतिशयोक्ति का वर्णन है, वीर रस की प्रधानता है इसमें, ठीक है ना। तो ये रासो साहित्य की क्या है, कुछ एक सामान्य सी विशेषताएं हैं। और ऐतिहासिकता का अभाव, ये भी हमने विशेषताओं में उस वक्त पढ़ लिया था कि इसमें ऐतिहासिकता जो है रासो साहित्य का क्या है, अभाव माना जाता है, और इसीलिए इनको क्या माना जाता है, अर्ध प्रमाणिक रचनाएं इनको कहा जाता है। तो ये था दोस्तों रासो साहित्य का थोड़ा सा परिचय। आइए अब हम देख लेते हैं कि जो रासो ये शब्द है इसकी व्युत्पत्ति कहाँ से हुई है, कहाँ से ये निकला है। देखिए अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग तरीके से माना है कि जो रासो शब्द है वो कहाँ से निकला है। देखिए सबसे पहले गार्सा दतासी, जिनका जो ग्रंथ का नाम है इस्तवार द लॉ लिटरेचर एंदुए हिंदुस्तानी, ठीक है, तो ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कई बार। और फारसी भाषा में इन्होंने सबसे पहले क्या किया था, हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने की चेष्टा इन्होंने की थी और पहला इनको माना जाता है कि इन्होंने सबसे पहले साहित्य इतिहास लिखा है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए ये क्या कहते हैं गार्सा दतासी, ये कहते हैं कि जो ये रासो शब्द की व्युत्पत्ति हुई है वो ये वो किससे हुई है, वो हुई है राजसूय से। राजसूय का मतलब जो राजसूय यज्ञ होते थे, तो वहां से ये मानते हैं कि इस शब्द की क्या हुई है, एक तरीके से व्युत्पत्ति हुई है। लेकिन ये जो इनका कथन है या इनका जो ये कहना है कि राजसूय से इसकी उत्पत्ति हुई है, ये कहीं ना कहीं गलत है, क्योंकि उस वक्त क्या था कि राजसूय यज्ञ ना तो प्रचलित थे और ना इस काल में कोई इसका वर्णन दिखाई पड़ता है हमें, है ना। तो इसलिए क्या होता है कि राजसूय यज्ञ जो नाम है वो सटीक नहीं बैठता है। क्लियर है दोस्तों। दूसरा देखिए हरप्रसाद शास्त्री, तो हरप्रसाद शास्त्री ये देते हैं राजयश, तो इसको रहस्य से भी जाना जाता है कि रहस्य से इसका क्या हुआ है, विकास हुआ है, एक तरीके से उत्पत्ति हुई है इसकी, इससे, है ना। लेकिन ये भी क्या माना जाता है, ये भी आधारहीन माना जाता है कि ऐसा नहीं है। फिर आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं, देखिए ये रसायन रास या रासो, इससे ये मानते हैं कि ये इससे क्या है, इसका उत्पत्ति हुई है, किसकी, रासो शब्द की। बीसलदेव रासो का ये उदाहरण देते हैं कि बीसलदेव रासो में काव्य के अर्थ में रसायन शब्द बार बार आया है। कहाँ से देखिए, बीसलदेव रासो में, वहां पर ये मानते हैं कि उसमें बहुत बार रसायन शब्द आया है, तो इसलिए रसायन शब्द से होते होते क्या हो गया, वो बाद में रासो हो गया या रास हो गया, इस तरीके से एक तरीके से बदलता गया। ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं कि यहाँ से, तो शुक्ल क्या मानते हैं, कहाँ से मानते हैं रासो शब्द की व्युत्पत्ति, ये भी कई बार पूछ लिया जाता है, तो रसायन, रास या रासो से। अगला देखिए आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी, तो ये मानते हैं रास से इसकी क्या हुई है, व्युत्पत्ति हुई है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ये कहते हैं कि रासक या उपरूपक, ये थोड़ा सा वैज्ञानिक माना जाता है कि जो हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं इन्होंने क्या माना है कि इसकी उत्पत्ति किससे हुई है, रासक या उपरूपक से हुई है। इसके अलावा अन्य विद्वान भी हैं दोस्तों जिन्होंने कहा है कि इसकी उत्पत्ति कहाँ कहाँ से हुई है, वो इतने ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। फिलहाल आप इन चीज़ों को याद कर लेंगे तो मुझे लगता है इससे हो जाएगा, बात बन जाएगी। लेकिन हमें जो दूसरी हमारी टेक्स्ट बुक्स हैं या कुछ भी हमारे पास बुक है तो हमें उनको भी देखना है। वहाँ पर अन्य विद्वानों ने, अन्य जो इतिहासकारों ने, उन्होंने अलग अलग नाम बताए हैं। जैसे किसी ने रहस्य से बताया है, किसी ने रासक से बताया है, ठीक है। इसके अलावा मेनली सबने क्या किया है कि रासक को ही माना है कि रासक से। जैसे गणपति चंद्रगुप्त मानते हैं, वो भी रासक, रास, रासा, इस तरीके से वो मानते हैं कि इसका विकास हुआ है। जबकि जो रामस्वरूप चतुर्वेदी हैं वो कहते हैं कि ये राउस या रस से उत्पन्न हुआ है। तो ये थे दोस्तों कि रासो शब्द की व्युत्पत्ति के बारे में विद्वान क्या कहते हैं कि किस शब्द से इसका विकास हुआ है। चलिए अब हम देख लेते हैं जो प्रमुख रासो ग्रंथ हैं कौन कौन। ठीक है दोस्तों, रासो साहित्य के अंतर्गत कौन कौन से ग्रंथ आते हैं। तो मेनली इसमें पांच छह ही आते हैं, लेकिन यहाँ पर हमने सभी का लगभग विस्तार से वर्णन किया हुआ है। देखिए सबसे पहले है, ये हमने क्रम वाइज यहाँ पर रख लिए हैं ताकि किसी तरीके से कोई दिक्कत ना आए। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देखिए Khuman raso, तो इसका जो काल है वो है 810 से लेकर के 1000 विक्रमी संवत तक। तो इसके जो रचनाकार हैं दलपति विजय। तो कई जगह ये खुमान है, कई जगह खुमान है, ट ठ ड ढ ण वाला, तो एक ही चीज़ है ये। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक में आपको मिलेगा खुमान, जबकि आप डॉक्टर नगेंद्र का हिंदी साहित्य का इतिहास देखेंगे तो उसमें क्या मिलेगा आपको, उसमें दिखेगा आपको खुमान, नौ ट ठ ड ढ नौ वाला Khuman raso. ठीक है दोस्तों, तो अगला देखिए जो Bisaldev raso, तो Bisaldev raso इसकी रचना हुई है 1155 ईस्वी या फिर विक्रमी संवत 1212 और इसके रचनाकार हैं नरपति नालह। जयचंद प्रकाश 1224 और भट्ट केदार या केदार भट्ट, तो इन्होंने इसकी रचना की है 1224 में। ठीक है, परमाल रासो देखिए 1230 और इसके जो रचनाकार हैं जगनिक, और बहुत बार ये पूछा जाता है एग्जाम में, और इसका जो अन्य नाम है देखिए वो है आलाखंड। तो परमाल रासो इसकी रचना कब हुई है 1230 में और रचनाकार हैं जगनिक, बहुत महत्वपूर्ण है ये रचना। अगला देखिए जय मयंक जस चंद्रिका, तो इसका जो रचनाकाल है वो है 1243 और इसके जो रचनाकार हैं मधुकर भट्ट। अगला है पृथ्वीराज रासो चंदबरदाई, तो पृथ्वीराज रासो बहुत ही महत्वपूर्ण रासो ग्रंथों में से एक ग्रंथ माना जाता है और बहुत सारा इसके इससे संबंधित बहुत सारे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो हम पृथ्वीराज रासो को भी विस्तार से आगे देखेंगे। अगला है दोस्तों हमीर रासो, जिसके रचनाकार हैं शारंगधर। उसके बाद है विजयपाल रासो, विजयपाल रासो लिखा है नरबत सॉरी नल्ह सिंह ने। ठीक है, रणमल छंद चौदह सौ चौवन में, और इसके जो रचनाकार हैं देखिए वो हैं श्रीधर। तो ये थे प्रमुख रासो ग्रंथ दोस्तों। आइए अब हम विस्तार से देख लेते हैं जो इनमें से महत्वपूर्ण हैं, जो प्रमुख हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे Khuman raso. तो जो Khuman raso है वो एक तरीके का किस तरीके का काव्य है, प्रबंध काव्य। दोस्तों प्रबंध काव्य या फिर महाकाव्य या खंड काव्य, ये क्या होते हैं, इन चीज़ों की भी जानकारी हमें होनी चाहिए। तो जो Khuman raso है वो देखिए वो क्या है, वो है प्रबंध काव्य। तो प्रबंध प्रबंध काव्य क्या होते हैं, जिसमें क्या होता है कि आपकी मुख्य कथा के साथ साथ एक मेन कथा है, ठीक है ना, उसके साथ साथ अन्य सहायक कथाएं चलती रहती हैं।
शुरू होती हैं और खत्म हो जाती हैं, शुरू होती हैं और खत्म हो जाती हैं, और इस तरीके से जो मेन कथा है वो क्या है, वो चलती रहती है। तो वो होता है आपका क्या होता है, प्रबंध काव्य। ठीक है, जहां पर आगे क्या होती है, मुख्य कथा के साथ साथ सहायक कथाएं भी चलती रहती हैं। तो ये Khuman raso भी किस तरीके का है, इसी तरीके का एक प्रबंध काव्य माना जाता है। अगला देखिए रचनाकार। तो इसके रचनाकार हमने पहले भी पढ़ लिया कि दलपति विजय हैं, है ना। और इसकी भाषा जो है वो राजस्थानी हिंदी में लिखा गया है। ये किसमें लिखा गया है, राजस्थानी हिंदी भाषा में। और किस चीज का इसमें कहानी का वर्णन है, देखिए मेवाड़ के राजा खुमान की वीरता का वर्णन है। देखिए वीरता का वर्णन है, है ना। तो ये रासो साहित्य की क्या है, विशेषताओं में से एक विशेषता मानी जाती है, वीरता का उसमें वर्णन ही मिल, मिलेगा। ठीक है, युद्धों का सजीव वर्णन वो इसी के अंतर्गत आ जाएगा, है ना। फिर है वीर और श्रृंगार रस की प्रधानता। तो मतलब जब युद्धों का वर्णन होगा तो वीरता का वर्णन तो ऑब्वियस सी बात है कि होगा ही होगा, है ना। और Khuman raso से संबंधित जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि इसमें पांच हजार छंदों में इसको क्या है, रचा गया है। किसको, Khuman raso को। क्लियर है। और जो इसकी जो प्रमाणिक हस्तलिखित प्रति है दोस्तों वो कहाँ है, पुणे के संग्रहालय में सुरक्षित मिलती है। कहाँ पर, पुणे के संग्रहालय में। ठीक है, अगली है देखिए कि इसमें राजा की प्रशंसा, तो इसमें ये दोहा हो गया, ये नीचे आएगा दोहा सवैया कवित, या कविता हो गया है, है ना, कवित आदि छंदों का इसमें क्या है, प्रयोग मिलता है। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो Khuman raso से संबंधित हैं कि इसमें राजा की प्रशंसा है और इसमें दोहे, कवित, सवैये, ये ये छंद इसमें विद्यमान हैं। तो ये था दोस्तों Khuman raso. अब हम देख लेते हैं अगला क्या है। अगला है बीसलदेव रासो। तो बीसलदेव रासो की रचना हुई है 1212 विक्रमी संवत में और इसके रचनाकार हैं नरपति नालह। ठीक है दोस्तों, मूल रूप से क्या है, ये गेय काव्य है। गेय काव्य क्या होता है, जिसको गायन शैली में या जिसको लिखा गया, लिखा तो क्या, जिसको गाया जाए, है ना। तो ये गेय काव्य है, गाया हुआ काव्य या गायन शैली आप बोल सकते हैं उसको कि गायन शैली में इसको बाद में लिखा गया है। ठीक है, हिंदी में सर्वप्रथम बारहमासा का वर्णन बीसलदेव रासो में मिलता है। देखिए ये कुछ एक महत्वपूर्ण बिंदु हैं इसके भी बीसलदेव रासो के, कि बारहमासा का जो प्रथम वर्णन मिलता है वो कहाँ से मिलता है, बीसलदेव रासो में ही हमें देखने को मिलता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसके संबंध में कहते हैं कि जो वीर गीत परंपरा का प्राचीनतम ग्रंथ है वो कौन सा है, वो बीसलदेव रासो ही है। तो बहुत महत्वपूर्ण है ये चीज भी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो कुछ भी चीज कही है वो कहीं ना कहीं अपने आप में ही महत्वपूर्ण हो जाती है। क्यों? क्योंकि जो शुक्ल हैं उनको ही हम सब क्या मानते हैं, प्रामाणिक मानते हैं, है ना। तो इसलिए जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं वो हमें ना चाहते हुए भी याद करना पड़ता है, तो इस चीज़ को आप याद रखिए। अगला देखिए, भोज परमार की पुत्री राजमती और अजमेर के चौहान राजा बीसलदेव तृतीय के विवाह, वियोग एवं पुनर्मिलन की कथा। तो देखिए ये किस चीज को दर्शाती है, इसमें भोज परमार की जो पुत्री राजमती है, कई बार एग्जाम में पूछा जा सकता है कि किस किस के कथा है ये, विवाह की या वियोग की या पुनर्मिलन की, किस किस के भी, है ना। तो राजमती और जो बीसलदेव थे तृतीय, बीसलदेव तृतीय, उनके विवाह वियोग और पुनर्मिलन की कथा है इसमें। देखिए पहले विवाह हो रहा है, संयोग और वियोग दोनों पक्ष आप इसको इसमें देखने मिल जाएंगे, ठीक है। अगला है कि सामंती जीवन के प्रति गहरी अरुचि का सजीव चित्र इस काव्य में मिलता है। देखिए सामंती जीवन के प्रति गहरी अरुचि कैसे हो गई, जब इसमें क्या होता है कि इस बीसलदेव रासो में जो इसकी कहानी है, इसमें ऐसा होता है कि, है ना, जो बीसलदेव तृतीय है वो क्या होता है कि वो अपनी पत्नी राजमती से क्या होता है, एक उन, उसकी बात से रुष्ट होकर उड़ीसा चला जाता है। और उड़ीसा जब वो चला जाता है तो बारह वर्ष तक राजमती उसके विरह में एक तरीके से दुखी रहती है, बारह वर्षों तक। हालांकि बारह मासा का मतलब बारह महीने होते हैं, लेकिन बारह मासा से यहाँ पर अभिप्राय लिया गया है कि बारह वर्षों तक वो क्या रही, वो विरह में जलती रही, उसको दुख और कष्ट झेलती रही। और इसीलिए बारह वर्षों तक उसने क्या किया कि जो एक तरीके से जो राजसुख था, जो सामंती जीवन उसने था, वो उसने उसका त्याग कर दिया। इसलिए कहा गया कि इसमें सामंती जीवन के प्रति क्या गहरी अरुचि है और उसका सजीव चित्रण किया गया है किसके द्वारा, नरपति नाल्ह के द्वारा, है ना दोस्तों। तो ये चीज भी याद रखना है कि सामंती जीवन के प्रति अगर गहरी अरुचि वाला प्रश्न आ जाए कि किस काव्य में मिलता है, तो वो है बीसलदेव रासो। क्लियर है दोस्तों? तो ये था दोस्तों बीसलदेव रासो के बारे में थोड़ी सी जानकारी। आइए अब हम देख लेते हैं अगला परमाल रासो। तो परमाल रासो भी रासो ग्रंथों में बहुत महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है और इसके जो रचनाकार हैं ये जगनिक है। और हिंदी से संबंधित अगर कोई भी एग्जाम आ जाता है तो उसमें अमूमन ये प्रश्न जो है पूछ लिया जाता है कि परमाल रासो किसकी रचना है और इसका अन्य नाम क्या है। तो ये है जगनिक की और इसका जो दूसरा नाम है देखिए वो है आलाखंड। तो उत्तर प्रदेश में गाए जाने वाला जो आला है वो परमाल रासो का विकसित रूप माना जाता है। अगला देखिए कि अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में चार्ल्स इलियट द्वारा इसका प्रकाशन हुआ। तो सबसे पहले इसका प्रकाशन किसने करवाया था? चार्ल्स इलियट ने अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में आलाखंड का प्रकाशन किया था। और ये किस पर आधारित था? मौखिक परंपरा पर ही आधारित था ये। क्लियर है ना? तो ये यह लोकगेय काव्य था। तो देखिए लोकगेय का मतलब लोग इसको गाते थे, लोकगीत था एक तरीके से ये क्या था, है ना, परमाल रासो लोकगेय काव्य था। आला और उदल नामक दो वीर सरदारों की वीरतापूर्ण लड़ाइयों का वर्णन। तो इसमें देखिए किन किन की लड़ाई का वर्णन किया गया है। आला और उदल नामक के दो जो सरदार थे उनकी वीरता का इसमें वर्णन किया गया है। और अगला है देखिए कि वीर रस का आधिक्य। तो वीर रस का आधिक्य तो इसमें था ही था, क्योंकि कहते हैं कि युद्धों के अत्यंत प्रभावशाली वर्णनों की इस काव्य धारा में क्या है, इस काव्य में क्या है, एक तरीके से भरमार है, है ना। ये कहते हैं कि जब इसके गायक संगीत के साथ गाते हैं, तब दुर्बलों में भी तलवार चलाने की स्फूर्ति आ जाती है, ठीक है ना। तो ऐसा कहा जाता है किसके संबंध में, परमाल रासो के संबंध में, कि इस तरीके का ये वीर गाथात्मक काव्य है भाई, है ना। और वीर रस का एक अधिक्य का उदाहरण देखिए, यहाँ पर है वीर बारह बरस लौ कुकर जीवे अरु तेहरा लौ जी एस यार, बरस अठारह क्षत्रिय जीवे आगे जीवन को धिक्कार। तो कई बार ये पंक्तियां पूछी जाती है एग्जाम में कि ये किसकी पंक्तियां हैं, तो ये हैं जगनिक की और ये ली गई हैं परमाल रासो से, है ना। तो ये था दोस्तों परमाल रासो से संबंधित कुछ थोड़ी सी जानकारी। और अगली क्लास में हम देखेंगे पृथ्वीराज रासो के बारे में, पृथ्वीराज रासो में क्या क्या चीज़ें हैं, कौन कौन उसको प्रमाणिक मानते हैं, कौन कौन से साहित्यकार उसे अर्ध प्रमाणिक मानते हैं, ये चीज़ हम पढ़ेंगे अगली क्लास में। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।